Hello friends, welcome to Manoj Chaudhari's Maths Academy, the world of maths. मैं हूँ प्रोफेसर योगेश पाटिल। बहुत सारे स्टूडेंट को एक कॉमन डाउट होता है कि Quadratic Equation या Cubic Equation के Roots हम जनरली नॉर्मल मेथड से तो फाइंड कर लेते हैं, बट Calculator में कैसे फाइंड किए जाते हैं, ये एक डाउट है। तो मैं उन्हीं दोस्तों के लिए ये वीडियो लेके आया हूँ। इसमें हम डिटेली पढ़ेंगे कि Quadratic Equation होने दो या Cubic Equation होने दो, उसके roots by calculator हमें कैसे फाइंड आउट करने हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं। तो चलो दोस्तों, मैं आपको अभी हम पहले देखेंगे कि Quadratic Equation के roots by calculator हम कैसे फाइंड करेंगे। तो उसके लिए मैंने अलग-अलग तरह के एग्जाम्पल्स लिए हैं जिसमें आपको रियल रूट मिलेगा, कॉम्प्लेक्स रूट मिलेगा। तो हम स्टार्ट करेंगे एग्जाम्पल नंबर वन से। ध्यान दीजिएगा, एग्जाम्पल नंबर वन में आपको इक्वेशन दिया है x square minus five x plus six equal to zero. ये इक्वेशन से आप बहुत दिन से फैमिलियर है, बचपन से आप इक्वेशंस देखते आ रहे हैं Quadratic Equation. इसको हम एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट से कंपेयर करेंगे। अभी स्टैंडर्ड फॉर्मेट तो आपको पता ही होगा, a x square plus b x plus c equal to zero. X square के आगे ए होता है, उसको बोलते हैं कोएफिशिएंट। बाद में एक्स का कोएफिशिएंट बी होता है एंड सी मतलब कांस्टेंट। तो मैं दोनों इक्वेशन को कंपेयर कर रहा हूं। एक्स स्क्वायर के आगे कुछ भी नहीं है, मतलब ए वन रहेगा, बाय डिफॉल्ट वन तो होता ही है, एंड देयरफॉर ये इक्वेशन में ए इज वन है। बाद में x का कोएफिशिएंट b होता है, तो यहाँ पे x का कोएफिशिएंट माइनस फाइव दिया है and therefore b is minus five. C मतलब कांस्टेंट which is six दिया हुआ है, तो यहाँ पे c is six दिया है। इस तरह से मुझे a b c मिल गया। अभी हम Calculator पे जाएंगे, इसके Roots कैसे फाइंड करना है। तो चलो Calculator पे आ जाएंगे। यहाँ पे मैं Calculator यूज कर रहा हूँ fx991ES Plus के लिए। तो हम यहाँ पे क्या करना है अच्छे से ध्यान देते हैं। पहले हम मोड का बटन दबाएंगे, यहाँ पे मोड दिख रहा है, तो आपको ये कुछ सारे ऑप्शंस मिलते हैं। अभी भाई ये कॉमन सी बात है, ये इक्वेशन है तो हम इक्वेशन ढूंढेंगे। तो इक्वेशन अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो नंबर फाइव पे आपको इक्वेशन दिख रहा है, तो आपको नंबर फाइव दबाना है। तो मैंने फाइव दबाया। अभी पहले के दो जो आपको फॉर्मेट दिख रहे हैं वो है साइमल्टेनियस इक्वेशन अगर सॉल्व करना है तो उसके लिए है, तो उसके लिए भी हम अलग से एक वीडियो में देखेंगे। अभी हमारा टारगेट है इसके Roots फाइंड आउट करना, तो हमें नंबर थ्री एंड नंबर फोर की जरूरत पड़ेगा। अगर आप ये इक्वेशन को ऑब्जर्व करते हैं तो यहाँ पे x का सबसे बड़ा पावर टू दिख रहा है। देखो x का पावर वन है और यहाँ पे x का पावर टू है, तो ये डिग्री टू का इक्वेशन है। तो अगर आप यहाँ पे नंबर थ्री पे देखेंगे तो यहाँ पे देखो x का पावर टू दिख रहा है, सेम फॉर्मेट में इक्वेशन दिख रहा है। तो मैं यहाँ पे नंबर थ्री पे क्लिक करता हूँ, तो आपको ये ए बी सी के वैल्यूज पूछेंगे। अरे भाई मैंने ऑलरेडी लिख के रखा है, तो ए का वैल्यू कितना है वन, मैंने रख दिया। आपको इक्वल टू दबाना है अगले वैल्यू के लिए। बी दिया है माइनस फाइव, इक्वल्स टू दबाया एंड सी मतलब कांस्टेंट दिया है सिक्स, मैंने सारे वैल्यूज रख लिए। अभी आप इक्वल टू दबाएंगे, अगेन इक्वल टू दबाएंगे तो आपको दो Roots मिलेंगे। भाई एक कॉमन बात दिमाग में फिट कर लो, x का जितना बड़ा पावर रहेंगे उतना आपको Roots मिलेगा। यहाँ पे x का हाईएस्ट पावर टू है, मतलब आपको दो Roots मिलेंगे, x one and x two. तो यहाँ पे x1 का आंसर आपको Calculator में दिख रहा है, वो आया हुआ है थ्री, एंड देयरफॉर मैं एक रूट लिख लेता हूँ थ्री। अगेन इक्वल टू करो, आपको x2 का वैल्यू मिल जाएगा, सेकेंड रूट मिलेगा विच इज टू। तो इस तरह से ये जो Auxiliary Equation है इसके Roots दो आ गए, x1 and x2, x1 is three and x2 is two. अभी ये हुआ एक फॉर्मेट का एग्जाम्पल। अभी मैं ये दूसरा एग्जाम्पल करके दिखाता हूं जहां पे थोड़ा सा मेथड चेंज किया है, मतलब तो हम इसको पहले क्या करेंगे, रिसेट कर लेंगे। रिसेट कैसे करना है वो तो सबको पता है। मैं अगेन इक्वेशन टू पे आता हूं, जो इक्वेशन दिया है x square plus six x plus nine equal to zero. Same procedure, compare करो, ए कितना रहेगा, एक्स स्क्वायर के आगे कुछ भी नहीं मतलब वन, अरे बी मतलब एक्स का coefficient which is six and c मतलब कांस्टेंट विच इज नाइन। एबीसी मिल गया, अगेन सेम फॉर्मेट, मोड दबाया, इक्वेशन है तो फाइव दबाया, अभी ये भी स्क्वायर वाला इक्वेशन है तो नंबर थ्री पे क्लिक किया, एबीसी पूछ रहा है, अरे दे दो भाई, a is one equal to b is six equals to c is nine. अगर आप इसका आंसर निकालेंगे ना तो थोड़ा सा ऑब्जर्व करिए, इधर सिंपल एक्स दिख रहा है। अगर आपने लास्ट एग्जांपल में देखा था तो वहां पे एक्स वन और एक्स टू ऐसे दो Roots मिले थे, बट यहां पे भाई देखेंगे ना तो सिंपल एक्स दिख रहा है यार। तो अभी एक बात दिमाग में फिट कर लेना, अगर सिंपल एक्स दिखाई दिया तो समझ जाना रूट रिपीट हो रहा है। रूट क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है। तो कितने बार रिपीट होगा, हाईएस्ट पावर कितना एक्स में, दो बार, मतलब आपको ये रूट दो बार रिपीट हो रहा है, मतलब एक्स वन भी माइनस थ्री रहेगा और एक्स टू भी माइनस थ्री रहेगा। जितना एग्जाम्पल में एक्स का हाईएस्ट पावर रहेगा उतने बार आप ये रूट सेम लिखना, कब, जब सिंपल एक्स का वैल्यू दिखाई देगा तब। तो ये था केस नंबर टू जो मैंने आपको क्लियर किया, रिपीट होगा तो सिंपल एक्स दिखता है, क्योंकि बाकी लोग यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं, उनको पता है एक्स वन एक्स टू मिलना चाहिए, भाई यहाँ पे तो सिंपल एक्स मिल रहा है, तो समझ जाना रिपीट हो रहा है। तो मैंने ये भी एग्जाम्पल बताया। अभी हम देखेंगे अगला एग्जाम्पल क्या है। अभी अगला एग्जाम्पल देखो, ये दिया है x square plus x plus one equal to zero. यहाँ पे बहुत बढ़िया है, देखो यहाँ पे एबीसी तो आपको पता है, ए मतलब एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट, अरे कुछ नहीं मतलब वन तो होता है भाई, बी मतलब एक्स का कोएफिशिएंट वो भी कुछ भी नहीं मतलब वन, और सी तो कांस्टेंट इज वन, अरे सब वन दिया है। तो मैं क्या करता हूं, यहाँ पे सेम मैंने इक्वेशन के लिए फाइव दबाना है तो फाइव दबाया, ये हाईएस्ट पावर टू है मतलब डिग्री टू का इक्वेशन है, थ्री दबाया, a is one, b भी वन है और सी का वैल्यू भी वन है। तो अभी देखो आपको एक्स वन मिला, मैं यहां पे पहले लिख लेता हूं minus one by two plus root three by two I.
ये एक्स वन मिला, और एक बार इक्वल टू दबाया एक्स टू मिला, minus one by two minus root three by two I. अरे हाँ ना, अरे भाई आई मतलब क्या, अरे कॉम्प्लेक्स रूट है भाई, आई मतलब कॉम्प्लेक्स रूट है, आई मतलब कॉम्प्लेक्स रूट है। तो हमें ये इक्वेशन के कॉम्प्लेक्स रूट मिले हुए हैं जो कि आई में लिखा जाता है। तो अभी अगर आपने, आप बोलेंगे कि ये Roots आई में आए, तो आप जनरल मेथड क्या यूज करते हैं, एक थोड़ा सा हिंट देता हूं आपको। क्या करते हैं, अगर आपको किसने दिया a x square plus b x plus c equal to zero, अगर कॉम्प्लेक्स रूट होता है तो आप इस तरह से फाइंड करता है, माइनस बी प्लस और minus under root of b square minus four a c upon two a. अगर आप ये फॉर्मूला यूज करेंगे तो आपको सेम रूट मिलेगा, बट हम Calculator पर रहे तो Calculator का मेथड मैंने आपको समझाया। तो जनरली यहाँ पे मैंने सारा Quadratic Equation का फॉर्मेट कवर किया। हमने रियल रूट देखा, हमने रिपीटेड रूट भी देखा, रियल एंड रिपीटेड, और केस नंबर थ्री में देखा कॉम्प्लेक्स कैसे निकाला जाता है, वो भी मैंने बताया। अभी जाते जाते एक Cubic Equation हम सॉल्व करेंगे, तो मैं क्या करता हूं, इसको रिसेट कर लेता हूं। अभी हम Cubic Equation मतलब क्या भाई, x का पावर हाईएस्ट पावर थ्री रहेगा, थ्री मतलब क्यूब, तो इसको बोलते हैं Cubic Equation. अभी मुझे Cubic Equation दिया हुआ है, आप अगर देखेंगे तो x cube minus one equal to zero, x cube minus one equal to zero. But अगर आप स्टैंडर्ड फॉर्मेट देखेंगे तो स्टैंडर्ड फॉर्मेट ऐसा होना चाहिए, a x cube plus b x square plus c x plus d equal to zero. भाई ये ऐसे नीचे पावर कम होते होते जाता है, एक्स क्यूब के बाद एक्स स्क्वायर आता है, एक्स स्क्वायर के बाद एक्स आता है, बाद में कांस्टेंट आता है। अरे हाँ या ना। बट अब अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो यहाँ पे ऐसा एक्स क्यूब के बाद डायरेक्टली वन दिया है, बट Calculator को तो ये सीक्वेंस पता है, उसके प्रोग्रामिंग में ये सीक्वेंस फिट किया गया है। तो हमें इसको कैसे लिखना है, एक्स क्यूब वाला पार्ट है, अभी एक्स स्क्वायर नहीं है ना, तो उसको जीरो एक्स स्क्वायर लिख लो। अरे जीरो से मल्टीप्लाई किया तो जीरो ही होगा, एक्स स्क्वायर के बाद एक्स आना चाहिए, वो भी नहीं है तो जीरो एक्स लिख लो, और बाद में अभी कांस्टेंट दिया हुआ है minus one equal to zero, क्योंकि Calculator को ये सीक्वेंस पता है, आपका ये सीक्वेंस नहीं। तो मैं यहां पे इसको इसके साथ कंपेयर करता हूं और ए बी सी लिखता हूं। ए कितना, एक्स क्यूब का कोएफिशिएंट वन, बी मतलब एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट कुछ भी नहीं मतलब जीरो, सी मतलब एक्स का कोएफिशिएंट कुछ भी नहीं मतलब zero, and d is constant which is minus one. तो इस तरह से हमें सब एबीसी मिल गया। तो आइए हम सॉल्व करेंगे। अरे भाई इक्वेशन है तो नंबर फाइव पे क्लिक किया। अभी अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो इसका हाईएस्ट पावर थ्री दिख रहा है। अरे डिग्री थ्री का इक्वेशन है तो भाई एक Calculator में अगर आप देखेंगे तो नंबर फोर पे आपको डिग्री थ्री दिख रहा है। अरे देखो ना, यही इक्वेशन दिख रहा है ऐसा ही। तो मैं क्या करता हूं, नंबर फोर दबाता हूं Cubic Equation के लिए। अभी आपको ए बी सी और डी चार वैल्यूज पूछेगा। चलो हम ए बी सी डी के वैल्यूज Calculator में करेंगे। तो ए के जगह पे वन रखना है, बी इज जीरो, C also zero and d is minus one. तो मैंने ए बी सी डी के वैल्यूज रख दिए। अभी इक्वल टू दबाना है, अगेन इक्वल टू। तो यहाँ पे मैंने बोला था एक एग्जाम्पल में हाईएस्ट पावर जितना रहेगा उतना वैल्यू, उतने Roots आएंगे। तो यहाँ पे इक्वेशन का हाईएस्ट पावर थ्री है, मतलब आपको तीन Roots मिलेंगे, x one, x two, x three. तो एक्स वन हमारा आया हुआ है, यहाँ पे Calculator में देखेंगे तो वन, अगेन इक्वल टू दबाएंगे तो एक्स टू मिलेगा, वो दिया है minus one by two plus root three by two i. अगर और एक बार इक्वल टू दबाएंगे तो एक्स थ्री, तो वो मिले, मिला है minus one by two minus root three by two i. तो इस तरह से आपको यहाँ पे तीन Roots मिले हैं। क्यों? क्योंकि इक्वेशन का हाईएस्ट पावर थ्री है। तो इस तरह से मैंने आपको cubic equation कैसे सॉल्व करना है वो भी मैंने समझाया। अभी बाकी लोगों के लिए मुझे एक पार्ट एक्स्ट्रा समझाना है, वो है अगर आपको linear differential equation दिया, उसका फॉर्मेट कुछ इस तरह से दिखता है, तो उसको सॉल्व कैसे करना और उसके Roots कैसे फाइंड करना, तो सब लोग थोड़ा सा ध्यान देंगे। हम क्या करते हैं, यहाँ पे जो एग्जाम्पल दिया है ये इस फॉर्मेट में दिया हुआ है, इसको हम रिड्यूस करेंगे। तो हमें क्या करना पड़ेगा, जहां जहां पे एग्जाम्पल में d बाई डी एक्स होगा हम वहां पे कैपिटल डी रखने वाले हैं। थोड़ा सा ध्यान देते हैं, एग्जाम्पल में जिधर भी आपको d बाई डी एक्स दिखाई देगा वहां पे उसके जगह पे कैपिटल डी रखना है। तो थोड़ा सा ध्यान दो, इधर आपको d बाई डी एक्स दिख रहा है ये वाला, तो उसके जगह पे मैंने अगर कैपिटल डी रिप्लेस किया तो कैपिटल डी स्क्वायर वाई बन जाएगा फर्स्ट टर्म। तो first term is capital D square y minus five as it is. D by D x के जगह पे आपको कैपिटल डी रखना है तो ये कैपिटल डी इंटू वाई हो जाएगा। इधर डी बाई डी एक्स है ही नहीं तो ये सेम, तो इज इक्वल्स टू जीरो आ जाएगा। आप यहां तक अप्लाई कर लेंगे। आप में बाद में हर एक टर्म में आपको वाई दिख रहा है तो मैं वाई कॉमन ले लेता हूँ भाई। तो वाई अगर कॉमन लिया तो इधर बचेगा डी स्क्वायर, यहाँ पे बचेगा माइनस फाइव डी और यहाँ पे बचेगा सिक्स, और मैंने सबके लिए वाई कॉमन ले लिया, सबके लिए वाई कॉमन ले लिया। अभी इसके Roots निकालना है तो हमें लगता है Quadratic equation. तो यहाँ पे Quadratic equation क्या दिया है, उसको दूसरा नाम होता है Auxiliary Equation. तो एक बात याद रखना, ये जो आपको डी के फॉर्मेट में दिख रहा है उसको हम बोलते हैं Auxiliary Equation. तो मैं उसको सेपरेट लिख लेता हूं। वो दिया है d square minus five d plus six equal to zero. अभी हम इसके Roots निकालेंगे। भाई सेम टू सेम है यार, यहाँ पे खाली एक्स में लिखा हुआ है, यहाँ पे खाली एक्स का जगह पे डी लिया हुआ है। तो मैं क्या करता हूं, यहाँ पे डी के Roots निकालता हूं। अरे एक्स में रहेगा तो एक्स के रूट आएंगे, डी में रहेगा तो डी के Roots आएंगे। यहाँ पे हाईएस्ट पावर डी का टू है, मतलब आपको d one and d two दो Roots मिलेंगे। तो मैं इसको नाम देता हूं डी वन और इसको नाम देता हूं डी टू। तो हम अभी Calculator में रखेंगे। तो भाई आप डायरेक्टली यहाँ पे ए बी सी ओरली निकाल सकते हैं। अरे ए मतलब कितना, डी स्क्वायर का कोएफिशिएंट वन, बी मतलब कितना, डी का coefficient minus five, and C मतलब कांस्टेंट which is six दिया हुआ है। तो मैं सारा रख रहा हूं, तो ध्यान देते हैं, इसको मैं पहले रिसेट कर लेता हूं।
हाँ चलो अभी यहाँ पे रखेंगे तो सेम मेथड, मोड दबाया, फाइव दबाया, अभी स्क्वायर वाला इक्वेशन है तो नंबर थ्री पे दिख रहा है, हमने सॉल्व किया है ऑलरेडी। तो ए बी सी पूछ रहा है, ए इज वन, बी मतलब माइनस फाइव, मैंने लिख के रखा है ऑलरेडी, ये माइनस फाइव, एंड सी मतलब सिक्स, तो मैंने सारे वैल्यूज रख दिए। दो बार इक्वल टू दबाएंगे तो एक्स वन, अरे यहाँ पे डी वन है तो एक्स वन मतलब कितना आया अपना three, and again equal to करेंगे तो एक्स टू इज टू। तो इस तरह से मुझे सेम डी के Roots भी मिल जाएंगे। तो बाकी लोगों को कंफ्यूजन होता है कि आपने एक्स के लिए पढ़ाया बट हमें यहाँ पे तो डी वेरिएबल है, तो कंफ्यूज होना नहीं, मेथड सेम है, आप एक्स के जगह पे डी कंसिडर करके सॉल्व करो तो भी आपको आंसर मिल जाएगा। तो इस तरह से हमने ये वीडियो में Quadratic equation और Cubic equation के Roots कैसे फाइंड करना है बाय Calculator, ये मैंने आपको क्लियर किया और आपको क्लियर हुआ भी रहेगा। तो हम यहाँ पे ये वीडियो एंड करेंगे और अगले वीडियो में और कुछ नए कंसेप्ट के साथ मैं मिलूंगा। तो तब तक के लिए थैंक यू, गुड बाय।